प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, rashtriya aay evam yogyata आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025 का पेपर संपन्न हो गया है। आशा है कि आप सभी ने बहुत ही अच्छा स्कोर किया होगा। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में विज्ञान की आंसर की आप सभी के लिए लेकर आए हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। पूरे यूट्यूब पर आप सभी को सबसे बेहतर और सटीक आंसर की आप सभी को देखने को मिलेगी। तो आइए देखते हैं विज्ञान के प्रश्नों को। बहुत ही अच्छा पेपर बच्चों आया था। सबसे पहला प्रश्न, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर बच्चों होगा ऊर्जा। दूसरा ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। बानवे नंबर प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में गतिशील वस्तु कौन सी है? तो इसका बच्चों सही आंसर है उड़ता हुआ पक्षी। तिरानवे नंबर प्रश्न पूछा गया, कोई व्यक्ति आर त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर चलते हुए आधे वृत्त का रास्ता तय करता है, व्यक्ति का विस्थापन क्या होगा? अब इसमें बच्चों इस प्रकार से दूरी ये लंबी हो जाएगी, इसको दूरी कहेंगे, और ये आपका विस्थापन होता है। तो अर्धवृत्त है तो आर और आर मतलब टू are आपकी विस्थापन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका सही है दूसरा, जिन्होंने दूसरा ऑप्शन लगाया उनका सही है। चौंसठ नंबर प्रश्न, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का मात्रक। तो ऊर्जा चाहे जो हो मात्रक उसका जूल ही होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही है। पंचानवे नंबर प्रश्न है, किसी गतिशील वस्तु के लिए दूरी तथा विस्थापन में क्या संबंध है? सारे प्रश्न बच्चों पढ़ाए हुए थे और ये क्वेश्चन रिपीटेड है। चौथा ऑप्शन इसका सही है। छियानवे नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि कंपन करने वाली वस्तु द्वारा एक कंपन में करने एक कंपन करने में लगे समय को क्या कहते हैं? इसका बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो आवर्तकाल। एक कंपन में एक कंपन करने में लगा समय आवर्तकाल कहलाता है। और अगर हम आवृत्ति की बात करते हैं तो आवृत्ति होता है कि एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या आवृत्ति होती है। तो इसका दूसरा ऑप्शन बच्चों सही है, ध्यान रखेंगे। सत्तानवे नंबर प्रश्न, तड़ित चालक किसने किसके बनाए जाते हैं? तो तड़ित चालक बच्चों तांबे के बनाए जाते हैं, इसका तीसरा ऑप्शन सही है। अट्ठानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दीप्त वस्तु नहीं है? तो कौन सा दीप्त वस्तु नहीं है? पुस्तक के पास स्वयं का प्रकाश नहीं होता, इसलिए ये दीप्त नहीं होगी। समतल दर्पण पर अभिलंबवत प्रकाश किरण के लिए आपतन और परावर्तन कोण, ये पिछले वर्ष भी प्रश्न आया था लेकिन पूछने का तरीका बदला गया है। तो इसमें आपका जीरो अंश कोण बनेगा और दूसरा ऑप्शन इसका सही जवाब होगा बच्चों आई और आर बराबर जीरो हो जाएगा। चलिए सौ नंबर प्रश्न का सही आंसर है, निम्नलिखित में से पारदर्शी वस्तु कौन सी है? तो पारदर्शी इसमें वस्तु दी गई है स्वच्छ कांच। धातु की चादर नहीं होगी, दफ्ती नहीं होगा, दर्पण भी नहीं होगा। दर्पण में एक तरफ कलई होता है ना, तो चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा स्वच्छ कांच। एक सौ एक नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था कि मानव शरीर का सामान्य ताप क्या होता है? तो मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? सैंतीस डिग्री फ़ारेनहाइट, अड़तीस डिग्री, अट्ठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड या फिर अट्ठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री। तो इसका बच्चों सही आंसर है तीसरा वाला, अट्ठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट शरीर का तापमान होता है। सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ध्यान रखेंगे डिग्री सेंटीग्रेड में सैंतीस होता है और फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे होता है। तो इसका बच्चों सही आंसर है तीसरा वाला। एक सौ दो नंबर, इंद्रधनुष के वर्णों में मध्य का वर्ण क्या होता है? प्रश्न पढ़ाया हुआ, रिपीट प्रश्न, हरा रंग होता है बीच में। निकट दृष्टि दोष की स्थिति में दूर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है? तो इसका बच्चों सही आंसर दूसरा हो जाएगा, रेटिना के पहले या सामने बनता है। तो दूसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। एक सौ चार नंबर, निम्नलिखित में ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कौन सा है? तो नवीकरणीय स्रोत है सौर ऊर्जा, बाकी लकड़ी, डीजल, पेट्रोलियम ये आपके अनवीकरणीय हो जाएंगे। एक सौ पाँच नंबर प्रश्न का आंसर मिला लीजिए। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करने वाली युक्ति कौन सी है? विद्युत सेल होती है। तीसरा ऑप्शन इसका सही है। एक सौ छः नंबर प्रश्न, क्रोमियम ऑक्साइड मिलाने से निर्मित कांच होता है। तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, हरा कांच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर, पदार्थों में अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल का सही क्रम क्या है? तो ठोस में सबसे ज़्यादा लगता है, द्रव में उससे कम और गैस में सबसे ज़्यादा अणुओं के बीच आकर्षण बल होता है। तो दूसरा ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। एक सौ आठ नंबर प्रश्न, प्रत्यावर्तित परिवर्तन का उदाहरण है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न था और हमने कई बार इसको पढ़ाया है। तो मोम का पिघलना ये भौतिक परिवर्तन है, इसलिए प्रत्यावर्तित परिवर्तन हो जाता है। ठीक, बाकी यहाँ पर सभी रासायनिक परिवर्तन दिए गए हैं। इसके बाद नौ नंबर है, गैलेना किसका अयस्क है? तो गैलेना बच्चों लेड का है। ये प्रश्न बच्चों पढ़ाया जा चुका था, सभी प्रश्न लगभग बच्चों पढ़ाए ही आए थे, बस एक दो क्वेश्चन हम नहीं कह सकते हैं। प्रयोगशाला थर्मामीटर के अधो बिंदु का तापमान होता है। प्रयोगशाला में थर्मामीटर के अधो बिंदु का तापमान क्या होता है? तो इसका बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रयोगशाला थर्मामीटर के अधो बिंदु का तापमान, तो इसका बच्चों सही आंसर मुझे पहला लग रहा है, बाकी इस पे डाउट है बच्चों। बाकी जो है कोई भी प्रश्न आपका डाउट में नहीं है, इस क्वेश्चन को डाउट में डाल रहे हैं। जब रियल आंसर की आपकी आएगी तो आप सभी को बता देंगे, ठीक है। तो इसका आंसर पहला अभी हम लगा रहे हैं, इसके अनुसार आप जो है मैच करिएगा। अधो बिंदु का मतलब होता है नीचे वाला, सबसे निम्नतम बिंदु कितना होता है? तो माइनस दस जो होता है डिग्री सेंटीग्रेड में होता है। तो इसमें सौ डिग्री सेंटीग्रेड अधो बिंदु, नीचे वाला तो बिंदु नहीं हो सकता है। तो पहले ऑप्शन है हो सकता है, बाकी आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है आप लोग बताइएगा। एक सौ ग्यारह नंबर, पदार्थ की सूक्ष्मतम इकाई कौन सी है? सही आंसर बच्चों है परमाणु, सबसे छोटी इकाई।
बारह नंबर, कपास की खेती के लिए उपयुक्त तापमान। बच्चों कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी हमने पढ़ी थी, लेकिन आ गया तापमान, तो कोई बात नहीं है। सही आंसर बच्चों पहला ऑप्शन है, इसमें तुक्का लगाने वाला था, पहला ऑप्शन सही है। 113 नंबर प्रश्न है, भेड़ के रेशों की चिकनाई, धूल और गर्त निकालने के लिए की जाने वाली प्रक्रिया कहलाती है। तो इसका आंसर बच्चों क्या हो जाएगा? संसाधन अभिमार्जन। तो आपने क्या लगाया है? दूसरा ऑप्शन सही बच्चों हो जाएगा, अभिमार्जन इसका सही आंसर होगा। 114 नंबर प्रश्न बच्चों पूछा गया था और ये समीकरण है, इसमें आपको x का मान ज्ञात करना था। तो बच्चों आ, सोडियम हाइड्रोक्साइड और HCl की जब क्रिया होती है तो लवण बनता है, जल बनता है। तो इसका तीसरा ऑप्शन सही है NaCl। 115 potassium carbonate चूना पत्थर और रेत के मिश्रण से बनता है, तो इससे बच्चों बनता है कठोर कांच। दूसरा ऑप्शन सही है। 116 नंबर, जल में घुलनशील विटामिन है, तो बी और सी हमने बताया था, दूसरा ऑप्शन सही है, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर, हरे पौधों द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया कहलाती है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा ऑप्शन सही है। और अठारह नंबर प्रश्न है, लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न था, कई बार आया था, टाइलिन होता है, तीसरा ऑप्शन सही है। 119 नंबर, पक्षियों में उत्सर्जी पदार्थ होता है, इसका बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, यूरिक अम्ल। पक्षियों में कौन सा होता है? यूरिक अम्ल, ध्यान रखेंगे, तीसरा ऑप्शन इसका सही है। 120, अपुष्पी पौधा है, आम, लिली, फर्न, ये बच्चों रिपीट प्रश्न है, तीसरा इसका सही आंसर है। इक्कीस नंबर, मानव में कुल हड्डियां पाई जाती हैं, तो मानव में 206 हड्डियां पाई जाती हैं, ये आप सभी ने पढ़ा होगा। बाईस नंबर, एक लिंगी पुष्प पाया जाता है, हमने इसको अच्छे से डिस्कस किया था, है ना। पपीता आपका सही आंसर इसका होगा बच्चों, पपीता आपका सही आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर, बहुकोशिकीय जंतु का उदाहरण है, तो बहुकोशिकीय मछली, जिसको हम आंखों के आंखों से देख लें तो वो बहुकोशिकीय हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में निषेचन के पश्चात अंडाशय विकसित होता है, कई बार प्रश्न बच्चों पूछा गया है, और ये हो जाएगा फल, फल बन जाता है अंडाशय और बीजांड बन जाता है बीज। पच्चीस नंबर प्रश्न, एक कोशिकीय जीव का उदाहरण नहीं है, अमीबा, केचुआ, पैरामीशियम या युगलिना। तो इसका आंसर है बच्चों सही ऑप्शन आ, एक कोशिकीय जीव नहीं है, तो आपका केचुआ नहीं होगा, दूसरा ऑप्शन सही है। तो ये बच्चों दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये विज्ञान के बच्चों प्रश्न रहे और इन 35 प्रश्नों में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। सामाजिक विज्ञान के आंसर की हमने डाल दी है लाइव क्लास में, तो आप उसको भी देखिए। मैथ की आंसर की इसके बाद आएगी, तो आप सभी लोग एकदम एक्यूरेट मतलब 100% सत्य आंसर की देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले समय में आप सभी को जानकारी जो है मिलती रहे।
क्या कैसे करना है, कैसे आपको स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करना है, पूरी जानकारी आप सभी को चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।